जिजा करके उनके उनसे फाइट ना ले खुछ भी तो उनको घर लेना ही पड़े है उसकी शुरुआत है अपर उसके गिल आगे आ चुके है इस रेडी फॉट पाइट वो और मोलटॉप के बिलकुल सामने गाड़ी रोगी के इस चोज के उनका गेम प्ले किस तरही रोगना मॉली ये काया था वीरू के उपर हो सकता है गिल को भी डामेज हलका सा पड़ सकता बट नहीं पड़ा है यहां पर फ्रेंजी स्पॉट के नहीं कोशिच करना चाहते है हलका से एकदम उपर से टीपी लिने कोशिच कर रहे हैं मभी मोलटॉप के एकदम साइट से निकले है यहां पर यहां पर के लिए एक एंड गेम बनाया था यह साब बहुत ही शांदार उन्होंने वहां पर स्कॉट वाइप करी थी बट और और इंज रॉक के प्लेयर्स एक एक करते हुए बढ़रें बट फ्रेंजी का पॉजिशन के बारे में उनको कोई भी अंदाजा नहीं है आपर तो यह एक एक्स फैक्टर ज़रूर बद बद स्कॉट के है शॉर्ट नहीं कोई जबी तक करेक्टिव है बट चब करेक्टिव और साथ के सारे एक नौक बीटियार माइक्रोबॉय मेगा स्वाग को भी कॉफ कर रहे हैं यह सोरे लक्सी अभी तक फिलाल डाउन है उनको भी रिवाइब दिया जाएगा बट चुके राइजन और जक्स ये तो प्लेयर जी जीवित इन पीप के लिए देखना पड़ेगा कि बीटियार इस गेम में क्या प्रदर्शन निकालती है बीटियार के दो प्लेश पर चिया है माइक्रोबॉय भी प्लेश उनको अपना के लिए तोड़ा सा खराब रहा है यू यू लबलप ने वापर सिनलजी को भी एक एलिमिनेशन बन कर आता हुँआ उसके बाद मार पास शेडी में बच्टिया अठारा लोग जी वित आई एंडी और उसके अंदर टी वन के प्लेश रहेंगे नो चांस के प्लेश रहेंगे बद देर इस वान टीम और इंज रॉक अभी भी जिन्दा है येस बिल्कुल वैल्डेस भी भी जिन्दा है देखना पड़ेगा वो भी क्या प्रदर्शन दिखा पाते है बट यहां पर जैसे बात चल रही थी टीम आइडी के 420 ओपी ने बीटियार के दो लास्ट प्लेश को फिनिश ओफ कर रहा था वेकल एक्स गिल इंस्टेटली प्रोन हो जाएंगा और उसका पैर दिख रहा है यह थिक्कत हो सकता है बट इंसेटली गिल ने अपने आपको रीप पोजिशन भी कर लिया और इसे के साथ और इंज रोग के प्लेश ने अच्छा का सर्कल के अटर एंटर एंटरी बहुत ही बहुत ही ब बैदल्स के एक और प्लेश बचे हुए बट सकाउट अभी के लिए अपने अपको कवर में बनाना चाहेंगे और इंज आकरी गोली यहाँ पर आती है स्काउट की जरब से साथ किल्स प्लेयर के पास है तस किल्स्टीम के पास है स्काउट इस ऑन फायर बिलकुल यहाँ पर ओन फायर है विकेंटी की थंडी वादियों में भी स्काउट यहाँ पर गर्महाट दिखाते हुए अपना सेडन यहाँ पर स्प्रे डालने की कोशिश करें और इंज रॉक के प्लेयर को रोकने की बट क्या रोक पाएंगे क्योंकि और इंज रोक जिस प्रकार से खेल रहे ह और इसी के साथ T1 के प्लेयर के तरफ से रिज अडवाटे जरूर है बट वीरू यहाँ पर सेडर को इसी के साथ T1 भी हो चुकि है इस गेप से इलिमिनेट यहाँ जरूर एक गर्वा वाली मोमेंट है हम लोग के लिए और आतन की यहाँ पे अच्छा का सा रेज रोक होल्ड कर रहे है और इसके साथ इसका फाइदा भी जरू ठापाएंगे बटा और और इंज रॉक के तरफ तरफ देख रहे हैं टीम आएंटी के ओपर अभी फोक को भी बूस्टर लगाना पड़ेगा सारे प्लेश यहाँ पर तोड़ा सा स्लोडावन हो जुके अपने प्लेश को रहे हैं और इसके बार फेर से फाइट जो है वहाँ पर से चालू हो जाएगी साथ किल्स के पास आइंटी के स्नाक्स की उपर उनकी नजर रहेगी आठवा अच्छलनीटी के अच्छा गिर्दी नयरे प्लेश डिग्टी नकीजर ती अर्ड़ी तीन नकीड उनकीडि़ उनकीजेगे उनकीज़ा रहेँ पर तोड़ तेस बड़ली झाल इस ऊर्ड़ी और इस और जर्याँक्वाँ गाइख ड़नेग्गी तोड़ेगी नजर